जब विग बॉस से मैं गई हूँ तो सलमान खान से कईयक दाएं बात होई है लेकिन वह इस नमबर पर घंटी तो जाती रही है लेकिन अब फॉन प्रिशीव नहीं कर रहे हैं जिस तरीके से अपनी जिला जेल होती है उसी तरीके से विग बॉस की जेल होती है लौली बिंद् इसा है कि पकड़ भी हम लोगने किया है तो ऐसा है कि जब करेंगे नहीं तो खाएंगे क्या और कईयक ऐसे भी अपहरण हुए हैं कि आपने कई कि फलाने के पास में इतना इतना धंदौलत है इतनी इतनी केती पढ़ रही उसको उठाके लड़का लेके आए जब उसका रि सिधान्त नाम है मेरा और दिला लन टॉप की जो यह यात्रा है उसमें हम कई तरह के लोगों से कई तरह की बातों को सुनने समझने और बत कि आने का प्रयास करते हैं उन बातों की अ-जिर्द और इस क्रम میں हम और ऐया जिले में आए तो लोगों ने कहा कि आएई हैं तो वह कि नहां पे रॉमकान्त की बालु शही तो ज़रूर खालिजियेगा सीमा परिहार से भी मिल लीजेगा। सीमा परिहार जिनका पुराना परेके है कि वह दस्यू समुदायिंजाका से तालुक रखती थी, बीच का परिचे था कि वो बिग बॉस में आ चुकी थी और उसके बाद का परिचे था कि वो चुनाओ भी लड़ चुकी थी चुनाओ भदोई रोख सबसे, साथ में, ने, नड़ी ने, ये बिग बॉस से पहले की बाद है, बिग बॉस से पहले की बाद है, लोग पुछते हैं, बिग बॉस में गई सल्मान खान का फोन आता है, क्या बीबी? हाँ भईये, जब बिग बॉस से मैं गई हूँ, तो सल्मान खान से कई अगदाएं बात हुई है, और माली जी कम से कम तीन-चार साले बात होती रही है, अब पता नहीं कि वो नमबर बदल दिया है, या कोई दूसरे पर रहता है, लेकिन उस नमबर पर घंटी तो जाती रही ह है, लेकिन अब फोन पर रिशीव नहीं कर रहे है, अब पता नहीं वो अब सल्मान खान पर है कि दूसरे शक्स पर है, क्योंकि दो चार दाय हमारी बात हुई है, तो यह बता रहे थे कि हम नमबर जल्दी चेंज कर देते हैं, क्योंकि उनका नमबर कुछ लोग ऐसे उनके जाते हैं कि पचास-पचास हजार तक में नमबर खरीदने को तैयार हो जाते हैं, अच्छा हाँ, तो हमारी कईयक दाय हुई है बात उनसे, सल्मान भाई से, लेकिन अभी दो-तीन साले होगी तब सी बात नहीं हो पा रही है, पहले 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 उठाते थे, पहले वही उठ लेकिन जब हमारा यहां से मैसिज जाता था तो उसके बाद में हम कॉल लगाते थे, लेकिन पहले मैं यही भी बोल के आय थे जब मैं बिक बॉस में थे, कि सल्मान भाई हमें मैसिज लिखना जादा आता नहीं है, तो मैसिज का उस टाइम पहले जब सल्मान भाई से मैं मिल है लेकिन हटाया नहीं क्योंकि शुरुआ से 2003 से हमारे पास जला है वो फॉन जब सुरेंडर की थी नहीं मैंने 2000 में किया था सुरेंडर के बादी नहीं फॉन ली हाँ फॉन तो जब मैं जेल से निकल के आ गए तब मैंने अपने हाथ से लिया है तब मेरा पहले भाई चलाता ना जे उसने फॉन लिया था उस टायम पर अगर छोटा वाला भी फो फॉन कोहीं ले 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 ता तो से पास में तो फॉन आ गया क्योंकि पहले रिशीवर चलते थे और हमारे महला में एक औह दो जननके यहां give our और किसी के घर में नहीं थे कहीं से अगर कोई का फॉन नंबर कि घर माद न आता था तोब तो से घर्ड आजाता था तो वह है तो तब इनके यहां में सुन जाधा तो पहले लोगबागों का तो पहले तक अजा तरो बता थो कभी नहीं हो पाती थि और जब तक पहुंni तुOh RE फिर उसके बाद में घरन घरन एक और चला था इतना बड़ा डिबबा सा अता था उसमें एक एरियल निकर रहता था एंटीना वो काफी जनन की यहाँ छला है लेकिन हमारे यहां तो नहीं चला है अ अवारे यहां फोन हमने हमारे भाई ने पहले ले लिया था और हम तो जब यह उसे छूटके जब मैं पिक्चर अपनी बना चुके थे किसना मिस्रा के साथ मैं उसके बाद में भाई ने हमसे लिया था फिल्म में खुदाय अक्टिंग की सुने हाँ जी किया नम था फिल्म का नम वुंड़ेट दे बैंडिट कुइन कर के नम था नहीं है बॉंड़ेट हाँ जैसे कहाने का मतलब आप घायल कहा है आप थी उसमें और कौन-कौन था नहीं मैल तो हमा ही है उसमें और जिसकी जरूर पर भी पकड़ लिया जनता को उस पर रॉल करा लिया कोई बंबई का एक्टर है ही नहीं लेकिन हमारे डारेक्टर साब ने थोड़ी उसमें कमिया कर दी हमने डबिंग के टाइम पे डारेक्टर साब को बोला था कि इसमें अनहरापन जादा आ रहा है तो बोले नहीं सीमा विऌन अनुछण जा जाएगी तो हमने चल जाएगी तो देखिये उनकी भी पहली पिक्चर की डारेक्टरी थी उनने कईपिंचरवन Mikami काम किया था लेकिन डारेक्टर नहीं बने थी किस्ना Misra उस टाइम पर यल्रियेकर की फिलिम से हुए लेकिन αштा थखमा प्रेइलों यह भी नहीं दिखावटी बंदूके नहीं है, सब रियल, रियल फाइरिंग करने में जब हमने पुलिस की मुठेर कर रहे थे, एक दिन जंगल में सुटिंग कर रहे थे, तो एक ललका इधर का था तुमारे बनारस के और आंगे का, उसने उसको रोक दिया था कि तुने कभी तो बंदूक लिये था, तो उस टाइम पर बासने कह दिया था कि जब आंगे कोई हो तो आप बंदूक नहीं चला सकते हो, आप बंदूक दिखा सकते लेकिन आप नचलाना, लेकिन फिर भी फाइर कर दिया तो एक लड़का युनियट में मर सकता था, उसके लग सकती था, तो उसके मैंने दो-चार थपड फिर बजाई, अच्छा, जो बात कि लिए, भाई किसी के अगर जान चली जाती हंसी हंसी में, तो उसका बच्चा तो मैं लोटार कदे नहीं सकती थी, और सुटिंग के टाइम में भी हाई कोट का डारेक्शन था, तो देर सेक्शन हमारे प जालोन का हुआ, और तुमारे कानपुर्देहात का जंगल हुआ, कुछ मद प्रदेश का आ जाता है, वहीं वहीं मैंने सुटिंग लिये रियल जंगल में, तो उस टाइम पर दस्वों को सर्राटा जाधा भी था, उस टाइम पर हम निर्भै से गोली भी चला चुके थे एक हैं कितना है? उसी में मडर के थे, उसी में अपहरल के थे, मडर के हमारे पास में दौई थे, उस एक 207 एक बडर था न एक आ जाता है। इम पर आई है कहानि किर है, स्वाह पर है कामरे के बार कचाए यह बहूँब बहुत जगह बताना पड़ाओगा, स्वाह पर हाजिए तो उसके दो तीन साल पहले से हमने यूटूब पर डालना कार था उसमें आपने देखा होगा कभी कुमार मनोज का यह इस कहा है तो हम लोगों ने घरा ही मैं प्रस्थस्ती चैनर बनाया है हमने मिल के उसी यूटूब पर मनोज जब से मनोच जी का बराबर फोन आ रहा है अब तो नकलव में ऑपिस हो गया और लेकिन तब से हम नहीं गए हैं जब से कोरोना काला आया है तो तब से मैं यूटूब में डालने लगे हैं पहले मनोच जी ने सबसे पहले एक दाए बीडियो डाला था बना के तो मैंने इटावा के प पता नहीं था कि सीमा परहार के साथ में अगर किसी तरीके का वीडियो लेंगे तब भी लाइक होगा क्योंकि हम भी नहीं जानते थे कि हमारे चाहने वाले हिंदुस्तान में इतने बैठे हुए हैं लेकिन हमें तो तब पता लगा जा हम बिक बॉस में गई हैं अच्छा य सुन मरें और सुन में गया नहीं नहीं दो गजाना रहते हैं पता हैं पूछ सकते हैं आपके इनुमती हो तो नहीं पूछिए एक फिल्म आई थी जो फूलन देवी पर बनी थी वह मतलब बहुत अच्छी फिल्म है और फूलन देवी कहानी भी बहुत ज्यादा उधारणों से भरी हुई है तो अपहरण के बाद जंगलों में कन्याओं के साथ गल अपहरण के लिए अपहरण कर सकते हैं बागी लोग लेकिन उसके साथ में अत्याचार नहीं करेंगे बस वही अत्याचार है कि आपको अपराधी दुनिया में डाल देंगे लेकिन अगर ये देखा जाए कि सरीरिक सोसल करते हैं नहीं करते हैं क्योंकि अगर जितना लेकिन किस ना किसी परसितियों में बना है, नीके भले कोई नी जंगल में जाके अपना जीवन काटेगा, किसी ना किसी समाझ का सताया हुआ होगा, या प्रिशासन का सताया हुआ होगा, या घरवालों के सताया हुआ होगा, किसी ना किसी कारल कुछ हुछ के साथ में कारल हु नहीं, बिल्कुल नहीं होता, क्योंकि जिस दिन हम गए थे हमारी 13 साल की उमर थी, और हम एक दो साले रहके नहीं आई, मैं 18 साले रहके आई हूं जंगल में, तो हम कैसे मानें जब हमारे साथ में सोचल नहीं हुआ तो हम दूसरे का कैसे विश्वास करेंगे के हो गए होता है हत्यार मैं ने उठाया है, हमारा 93 में कनवा फेरल हुआ था, तीन साल के बद में मैं ठाया है, जब हमारे गाउं, आप और ये जिला में अब लगता है क्योंटरा गाउं पड़ता है, क्योंटरा गाउं के बगल में मलाःन का गाउं है, म大概पूर, मड़ापुर के पास से हम निकल लहे थे तो हमें रास्ते में एक मलाव मिल गया वो हमारे गाउं का था मलाव तो उसने जब मिल गया तो उसने पहले पैर चुए पैर चुने के बाद में उससे बैठ के बतराने लगे तो बोले कि बुगा जी तुम्हारे मम्य पापा सब जेल में चले गए और तुम्हारे घड की कुड़की हो गई तो जब मैने सुना तो एक धक्का तो लगता ही है एकुछे में करना है तो जादा करें अजयार में 75 एकुछे को एकुछे करें लिए माली थो पर ने नभ्य पर संथ हम रखते हैं और दश परसंट हम बहन लगते हैं हमारा ऐसे प आछीजी से नाता ही चलता था उन-से सब यही बाबा कहा रहते थे सब लोग तो वो ऐसा पर हम से जो बुरे-बुरे बैटे उनके लड़का उनके हम से बहुत हुमर में हैं वो उनके बाप हम थो дав биन हैं तो लाला राम जी ने बताया कि आप जब आपका अपरादिक दुनिया में पहुँच चुकी थी तो हम ने किस तरीके से पहुँचे जब आदमी कोई अपराद नी करेगा कैसे हम पहुँचेंगे कि वो तो गैंग लीडर के उपर रहता है कि हमें कहाँ पर किसका नाम देना है किसको वारिंटिट करना है तो हमारा एक पैड का उनने कागत दिखाया उसमें कुस्मा नाइन का और लाला राम के नाम का पैड चपा हुआ था तो उस काड में जब किसी अपरादिव जैसे अपहरल किया है तो उनने काड डालते थे वो पैड वाला उसमें नाम दे देते रहे हैं तब मेरे को पता लगा तो मैंने वहाँ पर मेरे को यह दिखाई दिया कि अब हम यहां से निकलने वाले तो हैं ही नहीं क्योंकि तीन साल है हो गई तीन साल में हम कभी नहीं निकल पाई है तो अब तो रोज है तीस दिन दुखते हैं कभी ना कभी पुलिस से गोली चलती महीना दो महीने हम गोली चलना है तो हम यह कहते थे कि अब हम कभी जिन्दगी में डामर की सलक पर नहीं चल पाएंगे, नहीं देख पाएंगे, क्योंकि यहीं पर जीना मरना सभी आई हैं, पता नहीं किस गोली पर मारा नाम लिखा होगा, तो किसी दिन पुलिस से मुटवेर होगी, गोली लगेगा, तो किसी मुराजगंदे के पास में बहुरा गाहों पड़ता है, वहां का एक अध्यापक था प्रेंसिफल, तो वो क्या करता कि लड़का लड़कियन के, अगर किसी कापी में गलती रहती थी, तो पहले पट्टी में पढ़ाई होती थी, काट की पट्टी होती थी, तो वो जब देते थे, तो बान देती हैं, गालिया तो अभी भी निकल जाती है, थोड़ी बहुत, अचा इंटर्वियू में नहीं, बचाईएगा, नहीं अचा है कि अब जो भूगा कहते हैं, जो ललका अगर उधम कर रहे खड़े हैं, तो उनको गालिया देने का कनव भाग हो जाता ह है, अब निके मानते हैं तो फिर उनको गालिया भी आ जाती हैं, लेकि निके भले अगर गालिया किसी को रहे नहीं देंगे, क्योंकि अब तो हमने बहुत अपनी कंट्रॉल पर पाबंदी लगा ली है, हमारे मैने 2000 में 2003 में, हमने 2002 में 2002 में सिपसेना जॉन की ती इटाबा जेल से, तो वहां के एक प्रदीप नम्मरदार हैं, तो बिन्ने हमारी गालियां बहुत छुटाई हैं, लेकिन बो कहते हैं कि रुपाए में 75 पैसा सुधर गई हो, लेकिन इतनी बनी रहेंगी तो कोई दिकत नहीं पड़ेगी, लेकिन हाँ ये तो एक कहवज सुनी होगी, कि अगर सबकोच अगर छोड़के बिल्कुल सीधा पन पे जाओ तो ये समान जी ने भी नहीं देता है, जैसे एक आपने सुना होगा कि एक नांग देउता थे, कहीं जाते थे, आदमी को खाट लेते थे, पुसकार देते थे, जब भगवान जी निकरे, तो बोले कि जब उ जब एक दिन भगवान जी निकले तो ये खुना खचल पड़े है, तो उसने पूछा कि ये क्या है, कि माराज आप भी तो कह गए थे, कि किसी को डराना नहीं, किसी को काटना नहीं, तो बोले आपको हमने काटना बंद किया था, लेकिन फुसकारना तो बंद नहीं कराया थ आपने तैसा किया कि आपकी दोर से साथ, ये हो चुकी है, तो फुसकारना मतलब चलू रहेगा थोड़ा बहुत, तो रहने ही पड़ेगा, सो भाग है ना, तो बीहड में थी, आपने बंदू कंदो को ठाली, फिर शादी वादी कैसे कब कैसा कहा हूँ, शादी हमारी हुई का सदस्ट था, निरवे गुर्जर, बाद अपना लग गैंग बना लिया था, सुनते जाएए, फिर उसके बाद में ये तुम्हारे जो राम आशरे तिवारी और फक्कड बोले जाते हैं, फक्कड का गैंग सामिल हुआ तो उनके साथ में भूरे पंड़त, जैसींग गुर तो जनता ये सोचती होगी कि पता नी किसके साथ में क्या कॉन कॉन टोचर करता होगा, तो ऐसा है कि जो तुमारे यहां का कोई सदस्ट रिकलियर है, उसके संग में साधी कर दो, तब भी हमने बहुत नामेट किया, कि मैं साधी नहीं करेंगे, लेकिन सभी लोगों ने समझ निर्भया गुर्जर रहे ही डेल साले है, जेल साल केicken के बाद में, हमने निर्भया गुर्जर को अपने गया भागा दिया था गोली चली ती आपके उन्रीकॉठ तो जिस दिन भगाया था कुछ नहीं चला था, ऐसा हुगा था कि एक दो गाउन से हमें निर्वे गुरजर की सिकायते मिली थी, और जिस दिन भगाया था, तो जमना के किनारे, आपने अवकर कभी सुना हो सिकन्ना बरतौल है, तो सिकन्ना इनको हमने भेजा था, तो कुछ का तो मिस्र पुरा गाहा है तो था तो यह लोग वोट एखे सुबहें जा जब हम लोगन ने लग को इतनी हों कहा लगा तो इन ऐसे ऐसे आए हैं और जे जे गाओं में आके ये एक नाई के घर में गए थे इनने एक औरत के साथ में चेलकान करके आए तो उसी दिन से चेलकान बस चेलकानी की जे निर्वे ने क्योंकि दो सिकायत और मिल चुकी थी तो हमने कि इसके साथ में रहना गलत है इसको गैंगाई में नहीं रखेंगे तो वहीं से निर्वे गुर्जर को पाँच बजे वहीं सुबह इस सुबह पाँच बजे गैंग से भगा दिया था तेरे को मारेंगे तो नहीं लेकिन तो यहां से गैंग में नहीं रखेंगे वहीं से भगा दिया था पिर निर्वे गुरजर की जाने के बाद में निर्वे गुरजर ने कम से कम एक साल बाद हमसे गोली चलाई आए इनने भूरे पंडिस से और जैसींग से कहा जाके कि सीमा परहार तो आने को तैयार थी लेकिन लालारम ने आने नहीं दिया तो बो लोग ने कहा कि कैसे आएंगी तो बोले कि तुम उनसे गोली चलाओ हमारी आबाद सुनेगी सीमा परहार अलदौली चली आएंगी अच्छा इस तरीके से उनने आके गोली चलाने के लिए आए तो हम जंगल में उस टाइम पर थोड़े अलग को रोके थे जह आके इनन के दो-तीन फायर किये फायर करने के बाद में जो चौप से चराने वाले जो बरेदी होते है उनको मार पीट करके चौप नहें और तीन बज रहेusta गार उनको बेम्ने फेग करको जाने लगे बात क्या हो गई है जब आपने एक लड़के को जाए हमने पूछा जाके एक लड़के को भेजा जी हमने की जानवर चराने वालें से पूछी है कि इतने खंचोंपे क्यों हां क्रहे जंगल में से तब उसने बताया कि पता नहीं कोई गैंग है और कई उनको गारी देरा नाम लेके और कह रहा है कि कहां पर कही लाला राम उसीमा परहार वहां पर जाके मैंने अशी हवाई फैर दो तीन चार ठोप दिये हमने की सोचा हमने कि अगर अगर अधर होंगे तो अगर जब आप खुद ही देंगे और नहीं होंगे तो चले गए होंगे निकल के तो जब मैंने फायर चार अपने हवाई कर दिये तो कम से कम 20 मिनट वाद मेरे उपर फायर आया तो मैंने उनको 11 किलो मीटर पीछे को भगाया इतने दूर की मैं एक ब्यक्ति का सकल दिखाई दिया भूरे पंडित का और जैसी हमने फायर मारा है तो धूरा के संगे लुड़कते हुए दिखाना मट्टी के साथ मैं तब से पर मैंने मैंने 11 किलो अब het देया दे किहा है आपस में बड़ा सुनते थे गैंग वार हुता था, एक दूसरे गैंग के हिच में नायिए, सबसे नहीं होता था, ऐसा कुछ नहीं है यह तो आदमी सब कह जाता है, गैंग में जेंगल में रहके जंगल वार ना ही पालता है, Осी जंगल में हमें रहन उसे में उनको भी रहना है, ये तो सब कहावटें, लेकिन जब सामने वाला तुम्हारे उपर वार करता रहेगा तो मेग दायं मापी दे ώकते दो आई दे पाओ गें लेकिन जो जो परिहार गुरजर इस तरह गैंग है और चंबल के किनारे जो गैंग है वो राशपूतों के मान सिंग के गैंग है इसमें कितनी सचाई है कि जाती भी बढ़ी रती गैंगों के जितना देखा जाए नदियों के किनारे के और जंगल के किनारे के जे दच सुलोग है काफी लोग प्लैन के भी है अब आज की डेट में अगर देखा जाए जहां के लाला राम सिरी राम थे वो भी अपने परवार के सताये हुए थे और सबसे पहले उनने अपने परवारई वाले को अपने सगे दाव के लड़के को उनके बेटे को माराता तो ऐसा नहीं है कि लेकिन आदमी जाता किसी ना किसी कारण से है लेकिन रही बात यह है कि बागी कहीं का हो लेकिन रहेगा दस्थू लोग जमना वो चम्मिल के किनारे क्योंकि बेहर जादा पड़ता है और उनको बिना बेहड के रुक नहीं सकते हैं अब बीहड खतम हो गया ना बीहड तो है बीहड है मतलब लेकिन यह कहो कि दस्जू खतम हो गया अब इस टाइम पर बिलोकुल सुसंत है अब लोग बतातने कि एक गैंग आया है डिजिटल टाइप का हेलो गैंग अब होगा ले गैंग अगे के काःनी कुछ नहीं इनने दोदाइं गोली चलाई अनको गोली चला दिया reaction हूं व क्यों बढ़िये बढ़िये हां जी तो मुटबेड आगे बढ़ importe जिर वह उपने गैंग मेरा रहे हम अपने गैंग मेरा उसके loser हम ब्राठीब लाठी क क्या था ओता जो चलना है वह ऐसी सी तरीके से चलते थे भाई दिन में तो हर आद्मी चुपता है और आतके इापने डेली का चलना रहता था कहीं से पानी भाण भरा आठये राट दाल लेंगे कहीं पे जाको付 कर दो शोएंगे जाके 15-20 दिन वह सकता महीना में 14 जब गोली चल लही है हम लोगन को गोली सब प्राइविट मंगाना है कोई लेसंस तो है नहीं किसी के पास तो भाई एक रुपए की चीज है हमें चार रुपए में मिलेगी तो भाई आमलेसन के लिए औ खान पेट के लिए खाने के लिए लेकिन म में जितना रियल वागी था वो कभी यह नहीं करता था ना किसी का मकान बिकवाता था ना किसी की जमीन बिकवाता था पहले के लिख दिया जाता था कार्ड में जो लेटर जाता था कि आपके हैसियत से आदा और जब तक हमारे पास आप आओगे ना किसी ना किसी वहारी दोच सजार पर चूट जाएगी मैंने जनता को कभी ऐसा नहीं किया कि उसकी खेती बिकाई हो और कईया ऐसे भी अपहरण हुए हैं कि आपने कई कि फलाने के पास में इतना इतना धंदौलत है इतनी इतनी खेती पड़ रही उसको उठा के लड़का लेके आई जब उसका रियल पत पास में पचास भीगा नहीं पड़ रही उसके पास में दस भीगा खेती पड़ रही तो दस भीगा बाले अपने बच्चे पालेगा को दमास को देगा आके चली निर्भय गुर्जा का अंड और इसके आगे बढ़ते हैं जी मिला जुला के फिर क्या हुआ जीवन में ते महीने में खतम हुय थे कब मारगा ul दोहजर मैं साल दोहजर मैं जीए और एक बडीसंवर को मैंने अजवर किया था-मे अपने बडे भाई से जो आज दुनिया में नहीं है उनसे मैं बोला था ह ANY बह्या जीना मरना भगवान के हाँ मैं होता है हमारे तुमारे आप में न यवाला राम जी के इंकाॉटर कीसे बता सकती है? या कपराप कमराप कषबा है, वीयडा कशबा है। तो मैं एक आडब जी का मकान लिए थे आहां पे नाम के दूसरे नामingenे दूसरी नाम से से हुआ हुआ है में घंच कर दिया था मैंने रूरा में ले लिया था रूरा में तर रूरा में कम ली इंट पहुजि Colon भावी भावी कहिंए और जिस दिन लाला राम को पुलिस ने अटेक किया है तो लाला राम के इदर चेत्र की 84 की एक लड़की साथ में थी क्यों कि ये लड़की हमारे कमराप जब आई है तो लड़की आही है 7-7 वज़े एक दुकंदार छोड़ने आया रूरा का तब भी हमें उस लड़की भी नहीं बताई कि यहां पे लाला राम पकड़ चुके हैं, हमें पता लगा है दस वजे रात के, ऐसे लगा है कि जिस मकान में हम रहते थे, उस मकान का मालेक सिवली में, सिवली के आंगे 24 पर पड़ता है कस्वा, वहां पे बैंक में जाता था नो हैं, बहुत धोका किया, हमने क्यों, कि आपका नाम कई गुड़ी नहीं है, आपका नाम सीमा परहार है, हमने क्यों कौन कह रहा है, तो बोले कि जो कई जीजा आते थे, उनका नाम कई पाजी जो भान सिंग वाते, भान सिंग नहीं थे, लाला राम थे, और वो कई यहां पे किसी बारेंटेट आदमी का डारेक्ट कोई नाम लेगा तो उसको यही लगेगा कि पैरों तरह जमीन खेसक गई तो उस टाइम पर हमारा भाई बहार तहला आता हो सागर सोरात अच्छत पर छोटे वाले भाई के साथ मैं तो मैंने जिस तरीके से बैठे थे अपने भाई से का दो कि में बह्तएत नाम का भाई धाक कर दो कि ढारा भाई पर यहां ही धृता है भाई दो गंटा के लिए क習ा का फो प्रमारे में नाम हृा उन रोके हूप वादें फ़र षयूर्ट क यहां तो में रूसरा रृ छूरी दो अल्हां गया यहां लिए नाम ए भी ए 君bakन महां ges बेटा मेरा मात तेरह महीन एक तभी तो मैं तेटा मैम भाज गह भाज वाओं कहीं, कहीं बहँ बाएक तो हैं तब सफयोन ना हुपी के जतने जब्सक्राइब टृद्ट हो यही चीज अगर मैं करते हैं तो हमें हर शुथा हम्यजी मिलती च क्योंकि तो बादा यही थे आता को रहने के लिए माकान दिया जायेगा, आपकी बच्च्छा उसके लीए पैसा दिया जाएगा, आपकी लेसंस नही इता, आपको सुरक्छा के लिए लेसंस दिये जाएंगी, उसके बद मैं ऑनने बहुत था, आपके घर की दो जिनन की सरकारी नोकरी दिलाएंगे तो भाई मेरे कोई चीज नहीं दिया है बस ये तोफा जरूर दे दिया जब मैं 2004 मैं साथ मही को जेल से भी जमानत पर आओके आ गए हैं तो 2006 मैं जब सब कुछ त्याग के तो जूंटा एंड कॉंटर हमारे कुछ दुसम च्छे में इंकाउंटर हुआ इसके पहले आप तो सिफशेना वगरा से जोईन कर चुकी तो उसी टाइम किया था जब मैं जेल में थे और उसके बाद में क्योंकि जो सिफशेना का जो चुनाव चिन ने तीर कमान था तो उन्हें उकता हुआ सूर दिया था उसमें कर नहीं उसे मिलना चाहते हैं लेकिन हमने वहां पर क्योंकि हमारा भाई भी उस टाइम पे जिल में पहुंच गया था तो मैंने उनसे जिकाई प्रदीब नंबरदार से कि एक तो चुनाव चिन नहीं मिला रही बात है कि मैं भी जिल के अंदर मेरा भाई भी जिल के अंदर बिक बॉस में लडाई वड़ी होती थी आपकी सुनते हैं अभी भी आप ऐसा वोट आउट किया था आपको नाइव चौते सीजन में गई ती आप ना अरिलाबाद हाई कोट से परमिशन लेने के बाद हाई कोट नहीं हमने ही सिविल कोट से लिया था अपने हमारे कुछ मिलन वाले थे ऐसा था कि उस टाइम पर हम किस्ना मिश्रा से भी थोड़ा नाकुछ चल रहे थे जब इनने बेहड फिल्म बनाई थी पकड़ फिल्म तो उसके बाद मैं मैं करना हो इनकी कुछ गल्तियां थी हमने बानी किया था हमारे पास एक आनंद चोहान करके उनका नमर आय रहे थे तो उनने हम से कहा कि मैं एक चैनर के लिए आपको ले रहे लेकर जहां कаюсь ताकर अपने घर भी नहीं बताओगे ना दोसतन को बताओगे ना मीडिया बालन को बताओगे तो हम उस टाइम पर ये कहें कि पता नहीं हमारा दोस्त है कि दुसमान है आदमी अगर कहीं के लिए जाएगा घर बालन को बोल जाएगा कि मैं फले जगे जा रहे हूं यह मने कर रहा हूँ उस टाइम पर हमारे भाई का इंकॉंटर हो गया था, तो हमारे घर वाले सबी डरे हुए थे, क्योंकि मैं हमाई पड़ जाते है अपने घर में, तो जब मैंने उससे ये का, अब दो गंटे बाद फोन करना, क्योंकि मैं रास्ता चल लेकिन उसने आनंद चोहान बताया, तो ब मैंने मन्या किया, एक दिन में अपनी दरवाजे पर वैठे थे, उसका मैं बच्चों पर थोड़े घुटा थे, तो मैंने बच्चों पर थोड़ा मार पीट कर दी, और उस तब तक उसका फोना गया, तो गाली देखके उससे भी बात कर दी, हमने कि तुसाला चला है, तेरी हम समिस्या मैट दें, कभी सुगह, कभी दुफैर, कभी साम के फोन लगा के रह जाता है, तो वो माफी मांगने लगा, बोला के सिमा जी ऐसा करिए, कि आप आजाएए, आप अपना एडरस वेद दीजिए, मैं टिकट कर आते हैं, और आप आजाएए, हम लोगन को काफी लो पाले बोले कि किसी ना किसी को लेके जाएए, तो हमने क्यों कि तुम पढ़ी लिखी नहीं हो, हिंदी मोया थो तो तोड़ा बहुत पढ़ ले होगे, और हार चीज इंगलिस में आने लगा है, हमने फिर राजीव चद्दा से बात की, तो राजीव चद्दा ने पहले ये क लेकिन घरबाले का यही मतलब रहा है कि आज जा रही है, लेकिन आजी बापिस होना है, बड़े खने गये, तो हमने जब उनको कहा कि वहाँ पे हमने कि वह चुम्मक नहीं होगे, जो सीमा परहर को चुपका लेंगे, अगर मारेंगे तो यह का तो यह को हम माल लेंगे, तो हमें स्टेश नहीं में रिसीप किया उसी में मैं बैठे और एक मान लीजिए कि मैं इतनी देर बैटे हैं कि वस साइन करते गई एक कौफी पी और वस हुआ ही तहते मेरे सीधा दिल्ली के लिए फिलाइट था क्योंकि नकलव के लिए हाल मिला नहीं था तो मैंने दिल्ली क कराया था और दिल्ली से रिवा गाड़ी का टिकट था सीधा कानपूर के लिए तो क्योंकि हमारे फपुंद में रिवा गाड़ी खड़ी नहीं होती है तो हम जाके जीजक में उतरे जाके और राजीव चड़ा को मैंने छोड़ दिया उसे कानपूर जाना था वो कानपूर उतरा जाके इस तरीके से में बिग बॉस में के लिए हां करके साइन करके आई लेकिन मैं बोल के आई थे कि हाई कोट का डारेक्शन मेरे पास है कि मेरे को हर सब्ता कोट में पेस होने पड़ता है हम आल इंडिया में कहीं रहें कहीं हो सकते हैं तो बोले कि तुम वहां से न तो जे राजीब चड़्डा नहीं माना उन लोगन ने कह दिया कि ऐसा है कि चड़्डा जी देख लीजिए जो पैसा लगेगा हम पैसा लगाएंगे आप इनका करा के आईए राजीब चड़्डा गए तब तक डेट आ गई बंबई जाने की और यहां पर हम अपने वकिल से करके गए थे कि वकिल साब पहले हमें जा रहे हैं बंबई और वहां से जाके में डारेक्ट कलच चैनर वालों से बात कराएंगे अगर मान जाएंगे तो सही है नहीं मान जाएंगे कोई हमें जबर जस्ती अंदर नहीं करेंगे तो दो दिन होगा है जो बंबई का कनोडर हो तो कुन वो ले कि कौनाल जी हैं। टो हमनी कौनाल जी से हमें 2 मिनट की मुलाकात कराई ए ह। उचे पूछा कि हमने की भैईया एक चीज में कर सकते कि हमारा वकील इस्टाम पेपर पर लिख के दे सकता है कि आपके कलच एनरपे या विक बॉस के घर में कोई दिककत आती है तो उसके जुम्मेदार हम होगे तो उसने बोला कि भाई सीमा जी तुरंत की कागज मंगाई है हमने वकील को फॉन लगाया वकील ने तुरंत कागज अपना फैक्स कर दिया उनकी धेंगा पंदार में पहुंच गया तो इस कारद से में वक बॉस में पहुंचे अंदर क्या होता था अंदर लोग बताया जाता था क्या करना क्या बूलना है नहीं कुछ नहीं रहता है कोई रियल नहीं वहां पर नहीं रहता है जिस तरीके से ह पहले बास लीजिए जेल में रोटी मिलती है वहां भी रोटी मिलती है जेल में बनी भई मिल जाएगी वहां बनाने पड़ेगी हर बंदे का वहां पर न तो घड़ी है न मुवाइल है न टेली वीजन है न न नूज पेपर है कुछ नहीं है आप अगर जरा से भूल गए कि आ दो हपते तीन तो यह लगता है इतना ह врlungs लंबा लगता है कियोंकि हर व्यक्ति का हर चीज चूटता है टने में आपको रहना है गरह लिए कि खर बना है खाने पीने की विवस्ता है सब कुछ है लेकिन भाई मेरे अगर हर आदमी सब जगे घूम रहा है और एकदम किसीम Nicован क कोई रहा तो फीस तो मिलती होगी टेलीवीजन की नहीं ऐसा है कि जो आपका थे हुआ होगा कि आप पच्छीस हजार में रह रहे हैं एक कना उसपता के लिए के पचास में रह रहे हैं तो उस टाइब जैपता रोके उसका पैसा पूरा कनो मिलेगा जिस दिन आप निकल के है कि अगर तुमारी थोड़ी बहुत तभीयत खराब है तो डाक्टर हर आदमी को बाहर निकाल दिया जाएगा एक बंदा रहेगा आपके पास में और डाक्टर आएगा आपको दबा देया चला जाएगा जब आपकी ज्याधा से तो कंफेशन रूम में आपको ले जाना प इन प्रीम होग खली वी था खली भी बाइगा एंट्री में आया था पामीला तीन दिन के लिए गैस्ट बनके आई थी पामीला एंडर्सन अजिए हमारे लिए यही तीन लोग आए तीन लोग आए थे मानो तिवारी बढ़िया था रहा है यह सही आदमी रहा है डॉली किसी से लडाई भी थी एक दीन मैंनने सोचा भी था कि अग रादा भी लाड़ाह ले मैंने भी विख भुट वी था जब डॉली विंदरा सिफ्ता तवारी से उसने पकड़ लिया था उसके नाखून बड़े थे तो आप टिन लग गगिया थे और डॉली विंदरा मैंने नही वाइकाट एंट्री में फिर दुबारा आ गई दो हफते बाद में तो हमें यह पता ने कितना उनने सच्चाई दिखाई कितना नहीं दिखाई है मैं लोगने यह बोला था कि देखा था कि सीजन थ्री में एक लड़के ने पानी की वोटल खाली करके ऐसे फैंक दी थी मारी थ पता नहीं कर लक दोटके इसने तो लोहे की राड मारी थी फुप पिर भी करना यह दुबारह आ गे ती यह दुना मंद्रा मनो तिवारी सबाट से बात्चीत होती नहीं हमारी मनो तिवारी का मेरा फॉन टूट गया उसमें अमर चला गया तो किसी से मिलन पहुंच जाता है कीजिए न होगी इ कभी बगे मन इट Phillis से मिलना आजयता है कभी किसी से मिलन पहुंच जाता है और भाई वो तो भाई पुलिस का नम हैपूलिस है है तो भो तो कहीं भी जा सकता है अगर देखा जाए रहर हमारे सीजन में जितने आदमी गए तसब अच्य थे अगर देखा ज वही है विकबोस में जाने से वागी तब की बढ़ी है? वही जाट पंजाबी था और फिर डॉली विंद्रा ने उसकी चिचल लेदर करी है तो आज एमियत देखी जाए तो उसकी बहुत में जाने से उसकी कम होई है अब अभी कोड जाना पड़ता है? हाँ अभी अभी हमारे पास एक मुकदमा है तो जाना पड़ता है पेशी अला तो खतम हो गया हार अभी हम यह सोचते थे कि अभी मुकदमा रह गा तो एक मुकदमा यह भी खतम हो जाएगा बंद हो जाएगा तो काय के लाए हम अभी केशन बगएरा लगाए बैसे यह डारेक्शन हुआ था ओर रही वाली तारीकन पर तो मैंने ओर यह में तो उरही के हमारे खतम हो गए आज कमसे कम 5-6 साल पहले सो खतम हो चूके हैं लेकन हम अगर कोरोना काल नहीं होता तो अब तक ये भी जजमेंट हो जाता तो इस वज़े से अभी एक चला है अभी खर्चा पानी तो भाई मेरे अब दोहजार अठारा से बिल्कुल बंद चला है अब जिस तरीके से हम जहिल रहे वह हम ही जानते हैं छक्कर ये हैं कि फिल्म मैंने बनाई थी किसनामिस्रा नहीं हेक पैसाब़ नहीं दिया था और दूस्तिती बात है कि बिक बास में गए थे हमें पांच्हेल लाक रुपाई मिलेते हैं तो फ्रही ज़ 이상 होते हैं मेरे आज की मेंहाई मगाई में रही बात जह है कि अब भी तक अपनी बच्चों की गुजर्विस्तर कर रहे थी और अब रही बाद जी है कि 2018 में कुछ है पुलिस वालों हमारे दुबारा फिर भाई को छेडखान करिया कि 2019 में उसको फिर जिल भेद दिया था चोटे वाले को और उसके बाद में 20 से कौरोनी काल चल ला है तो हर जगह की अ हमारे पास कोई बिजने से लाकेती है बच्चे का बच्चे पड़ा रहे इन साल तो हमारे बेटे को मैंने अड़ी सदी करा पाया क्योंकि दो तीन साल से परेशाल चल लाए है तो बटीजे का कालेज हमें मिल गया था सरकारी और डाइट कराने थी बेटा भी कर चुका है औ अर बच्च उड़ाई कर चुका है और इसने डाल पाया था व प्राइवेट डालते तो भई पच्छ साजार रुपाय का खरचा रहा है डाइट कराने का और सरकारी अगर स्कूल मिल जाथा तो परेशाट तो च्छे की स्कूल मिल जाता तो अजिएत करा रह महीं तो नहीं बच्चों की पढ़ाई में खर्चा आजकाल कितना होता है जो हर बंदा जानता है कि आप तो पहले की पढ़ाई आपकी पढ़ाई में बहुत अंतर हो गया अगर आपकी ताएं तो पढ़ाई अगर बच्चे की दोई बच्चे हैं आपकी पास में और आपने अगर पढ़ाई कर लिए तो बहुत बड़ा काम कर लिया चाली तो ये थी सीमा परिहार से हमारी बातचीत इस बातचीत पर हम आपकी राय जरूर जानना चाहेंगे अपना ख्यार लखियेगा और लललन टॉप देखते रहिएगा बहुत बश्चुलिया